कार्यक्रम में श्रोताओं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज कार्यक्रम में हमारे मेहमान हैं वरिष्ठ चिकित्सक आयुष विभाग उत्तराखंड डॉक्टर नवीन जोशी। आज आपसे बातचीत का विषय रहेगा सर्दियों में स्वास्थ्य रक्षा। डॉक्टर नवीन जोशी, ये मौसम चूँकि बदलाव का मौसम है, इस दौरान हम कई तरह के रोग पनपते हुए देख रहे हैं, आप क्या कहेंगे?
जी, बिल्कुल सही कहा आपने। सर्दियाँ जो है अब धीरे-धीरे अपने चरम पर जा रही हैं और हम ऐसे में अभी-अभी हमने गर्मियों से अभी फिर वर्षा ऋतु देखी हमने, तो ऐसे में रोगों की संभावना बिल्कुल बढ़ जाती है और इसको आयुर्वेद के हिसाब से ऋतु संधि का समय कहते हैं। तो इसमें बिल्कुल रोगों की बहुत अधिक संभावना रहती है। इसलिए मैं आपके श्रोताओं को ये कहना चाहूँगा कि आप जो है वो इस समय अपना ध्यान रखें और आने वाली ऋतु के आहार विहार को धीरे-धीरे आपने जो है उसको एक्सेप्ट करना है, उसको अपनाना है।
तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि किस तरह से हम बदलाव करें अपनी जीवन शैली में, चूँकि अभी हम गर्मी और बरसात के हिसाब से जीवन यापन कर रहे थे, अब क्या परिवर्तन हमें करने होंगे?
जी देखिए, दो प्रकार की स्थितियाँ होती है, एक आदान काल और विसर्ग काल कहलाता है। आदान काल जो होता है वो अभी जो ऋतुएँ चली गई वो आदान काल में आती है, जिसमें कि हमारा जो बल है वो थोड़ा सा न्यून होता है। लेकिन जैसे ही अब हम सर्दियों में जाएँगे तो हमारा आंतरिक बल बढ़ जाता है, हमारी अग्नि बढ़ जाती है। तो निश्चित रूप से पहले हम हल्का भोजन ले रहे थे, अब थोड़ा सा आप भोजन में गुरुता का प्रयोग, यानी आप हल्के से ऐसे है बादाम है, छुहारे है, इस तरह की चीज़ों को आप अब ले सकते हैं। गर्म चीज़ें जिसे हम कहते हैं, जिनकी तासीर थोड़ी सी गर्म होती है, वो आप ले सकते हैं एक नियमित मात्रा में। दूसरी चीज़ें हैं, अब आपको थोड़ी सी ठंडी चीज़ों से परहेज करना है, जैसे कि आप रात में दही खा लेते थे तो रात में दही ना खाएं, दिन में थोड़ा सा ध्यान रखें। थोड़ी सी जो स्पाइसी जो खट्टी चीज़ें, क्योंकि गले के इन्फेक्शन बहुत होते हैं इस समय में, गले के संक्रमण होते हैं, तो उनको बचाने के लिए थोड़ा सा आपने ये भी ध्यान रखना है कि अत्यधिक अचार वगैरह का सेवन ना करें हम, और गुनगुना पानी लगातार पीते रहें हम। और बस सबसे ज़्यादा जो ध्यान देने वाली बात है, हमें अपने कपड़ों का, अपने खान पान का, अपने व्यायाम का बिल्कुल ध्यान रखना है।
हम आगे के लिए बात कर रहे हैं डॉक्टर जोशी, सर्दियां चरम पर होंगी और हम उत्तराखंड के क्षेत्र में रहते हैं जहां ठंडी हवाएं चलती हैं और दिन में धूप अच्छी होती है, लेकिन सुबह और रात्रि का समय काफ़ी ठंडा होता है। तो ख़ास तौर से बच्चों के लिए क्या सलाह?
जी, बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बच्चों में ये आयुर्वेद के हिसाब से माना जाता है कि कफ प्रधान उनकी प्रकृति होती है, कफ दोष प्रधान होता है। ऐसे में सर्दियों में उनमें कंजेशंस जो है, सांस फूलना या फिर सांस से संबंधित संक्रमणों की संभावना बढ़ जाती है। तो निश्चित रूप से बच्चों को ठंड से बचाने का पूरा हमें पूरी युक्ति लगानी चाहिए। हमें उन्हें गर्म कमरे में रखना चाहिए। बाहर जो है इस प्रकार से पहाड़ों में सुबह शाम बहुत ठंड पड़ती है, तो एकदम से हमें एक्सपोजर में नहीं जाने देना चाहिए। और बेहतर यह है कि हम उन्हें एक गर्म परिवेश में रखें। साथ साथ उनका जो खान पान है वो भी, माता अगर स्तनपान कराती हैं तो माता को भी अपने खान पान पे ध्यान रखने की ज़रूरत है, क्योंकि बच्चा जो है उसी से भोजन लेता है, उन्हीं के स्तनपान के द्वारा ही उसे भोजन मिलता है, तो अगर उनको कोई तकलीफ होगी तो बच्चे में भी तकलीफ होती है। और साथ साथ में एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि यदि यहाँ इस वक्त सांस से संबंधित और जुकाम और नज़ला इस तरह की समस्याएँ बढ़ जाती है तो ऐसे में हमें थोड़ा सा ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से भी बच्चों को आपस में बचाना ज़रूरी है, क्योंकि एक को अगर होता है तो दूसरे को भी जो है वो संक्रमण जाता है, जो कमोवेश वायरल या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, तो जिसे हम बचाने के लिए पूरा अपने जो बचाव के साधन है, सैनिटाइजेशन है, ये सब हमें करना चाहिए।
जी, अब बुजुर्गों की बात करें डॉक्टर जोशी, उनके लिए किस तरह की सलाह आपकी है? ख़ास तौर से हम देख रहे हैं कि उच्च रक्तचाप या जो हृदय रोग से ग्रसित हैं या जो मधुमेह के रोगी हैं, उन्हें विशेष ख्याल रखना होता है।
बहुत अच्छा सवाल किया आपने। बच्चे और बुजुर्ग ये दोनों ही खास होते हैं जो इस ऋतु में प्रभावित होते हैं। जैसा कि बुजुर्ग जो होते हैं उनकी जो फेफड़े हैं वो धीरे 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 उम्र बढ़ने के साथ साथ डिजेनरेशन सभी में होता है, तो उनको सांस की संबंधित, दमे की संबंधित समस्याएँ ज़्यादा होती हैं, क्योंकि सस्पेंडेड पार्टिकल्स या फिर इस प्रकार की ठंड में इस प्रकार के एक्सपोजर में जाते ही उन्हें कंजेशन होता है। और एक स्थिति होती है जिसे हम सीओपीडी कहते हैं, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज। ये बहुत ज़्यादा बुजुर्गों में मिलने की संभावना बढ़ जाती है, इससे हृदय रोग की भी संभावना बढ़ती है। और आपने देखा होगा कि सर्दियों में हमारे बुजुर्गों में हार्ट अटैक ज़्यादा पड़ता है, इस समय में हृदयाघात के रोगी बढ़ जाते हैं। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि ठंडे पानी से बुजुर्ग कतई ना नहाएं, गुनगुना पानी से ही नहाना है। एक तो ये चीज़, दूसरी चीज़ ये है कि अपने पूरे कपड़े उन्हें पहनने हैं। तीसरी चीज़ जो है थोड़ा बहुत अपनी सक्रियता को बनाए रखना है, चाहे आप बाहर घूमने ना जा पाएँ तो आप घर के अंदर ही पैदल ज़रूर घूमें। और वही बात कि एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम सर्दियां हैं तो हम बहुत, मैंने कहा कि जो मध्य आयु वर्ग के लोग हैं उनमें आप ऐसे भारी भोजन थोड़े बहुत ले सकते हैं, लेकिन जो बुजुर्ग हैं, जिनमें डायबिटिक हैं, जो उच्च रक्तचाप से पीड़ित हैं, उन्हें अपने आहार को अभी ध्यान रखना है। ऐसे में क्योंकि सामान्य रूप से ऐसे में लोग भारी भोजन लेने की तरफ जाते हैं, गर्म भोजन लेने की तरफ जाते हैं, लेकिन उन्हें हल्का भोजन ही लेना है। नमक, मिर्च, मसाले इनको अवॉइड करना है। यदि आप डायबिटिक हैं तो अपने शुगर लेवल को निश्चित रूप से लगातार नियंत्रित रखना है। साथ साथ अपने रक्तचाप को भी हमेशा मॉनिटरिंग पे रखना है। और एक और बहुत महत्वपूर्ण बात है कि जो लोग बुजुर्ग हैं और धूम्रपान करते हैं वो इस ऋतु में बिल्कुल भी जो है इस प्रकार की तकलीफों को बढ़ावा देते हैं, तो इससे जहां तक हो सके इसको ना करें, यही मैं कहना चाहूँगा।
जी, आपने नहाने की बात की, आमतौर पर ठंडे पानी का प्रयोग कुछ लोग करते हैं। आपने कहा कि गर्म पानी से नहाएं, कई लोग बहुत ज़्यादा अत्यधिक तेज़ गर्म पानी से नहाते हैं, तो इसके क्या नुकसान हो सकते हैं?
जी, गुनगुना पानी से नहाना, अगर आप बहुत ज़्यादा गर्म पानी से आप अगर नहाएंगे तो निश्चित है कि हमारे शरीर के तापक्रम में और उसके तापक्रम में एक डिफरेंस आएगा, जिससे कि और भी बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस होने की संभावना बढ़ जाती है, जो जिनमें कि हम कह सकते हैं कि ये कई बार ये हमारे सिर के संबंधित रोगों को एग्रीवेट कर सकता है। तो गुनगुना पानी, और एक चीज़ और मैं कहूँगा कि ठंडा पानी सिर पे डायरेक्ट ना डालें, अवॉइड करें इसको। कई ऐसे केसेस देखे गए हैं जिनमें ठंडे पानी को सीधे सिर पे डालने की वजह से पैरालिसिस का अटैक पड़ गया या फिर कोई इस तरह की समस्या आ गई, तो इस पे बहुत ध्यान देना जरूरी।
और स्वच्छता का विशेष तौर पर ध्यान रखें, नियमित रूप से नहाएँ।
बिल्कुल, बिल्कुल, नियमित रूप से नहाना है। स्वच्छता तो बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि सर्दियाँ हैं, लोग सोचते हैं कि नहीं हम इसमें दो दो तीन तीन दिन बाद नहाएँगे, नहीं ये बिल्कुल नहीं, आपने नहाना है, गुनगुने पानी से नहाना। यदि आप नहीं नहाते हैं तो वो भी आपने अपने अंगों का जो है एक प्रकार से सफाई ज़रूरी है। आप जिसे हम कहते हैं कि आप नॉर्मल अपना क्लीनिंग आप कर सकते हैं, वो करना ही चाहिए।
अब खान पान की बात करते हैं डॉक्टर नवीन जोशी। ये मौसम बहुत अच्छी सब्जियाँ और फल लेकर आता है। किन चीज़ों का ख़ास तौर से ध्यान रखें, कौन सी सब्जियाँ हैं जो पोषण के दृष्टि से और स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत अच्छी हो सकती हैं, और फलों के विषय में थोड़ा बताएँ।
जी, जितने भी सीजनल फल आ रहे हैं जो ताज़े हैं, आप उनको बिल्कुल बेशक ले सकते हैं। आप देख रहे होंगे इस समय में, जो कि मैंने जैसा बताया कि जिस प्रकार से हमारा बल अच्छा रहता है, वैसे ही हर जीवित जो प्राणी है उन सब का बल, इसमें वनस्पति भी आती है, तो जो फल सब्जियाँ जो भी हमारी आ रही हैं आप ले सकते हैं, जिनमें फ्रेश आप सीट्रस फ्रूट्स ले सकते हैं, आप वो आप ले सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हाँ, एक बात ध्यान रखिएगा कि यदि आप मधुमेह के रोगी हैं तो आपने वैसे फल सब्जियों फलों को खासकर अवॉइड करना है जिनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा होता है। भोजन में आप जो है, मैंने वैसे बताया कि हमारे यहाँ श्री अन्न का बड़ा इस वक्त भारत सरकार प्रमोट कर रही है। मड़वा है, कोदो है, ये एक प्रकार से इनकी गर्म तासीर होती है और इनका लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है, इसको आप निश्चित रूप से लें। और जो भी हमारा देसी भोजन है जो घर में बनता है, बाहर के भोजन की अपेक्षा हम उसे प्राथमिकता दें और ताज़ा भोजन लें और सुपाच्य भोजन जो पचने में आसान हो उसे हम लें, जो हमारे घर में हमारे किचन में बनता है। ये सब हम करें तो हमें कोई भी तकलीफ नहीं होगी।
व्यायाम बहुत ज़रूरी है, नियमित व्यायाम। डॉक्टर नवीन जोशी, क्या सलाह है आपकी? क्योंकि इस समय जब सुबह ठंड का मौसम होता है तो क्या बुज़ुर्गों को या ऐसे जो रोगी हैं उनको सुबह नियमित वॉक के लिए निकलना चाहिए?
जी। जी, बिल्कुल सही पूछा आपने, क्योंकि कई बार लोग सालों भर जो है वो मॉर्निंग वॉक करते हैं और कई बार मॉर्निंग वॉक इस ऋतु में करने की वजह से तकलीफ बढ़ जाती है। तो मैं वो कहूँगा कि जिनको दमा की तकलीफ़ है, जिनको ठंड में निकलने से, कुहारे कोहरे में निकलने से तकलीफ़ है, वो इस वक्त बाहर वॉक करने की अपेक्षा आप घर में ही चहलकदमी करें, आप एक्टिव रहें, वहीं पर आप योग है, प्राणायाम है, आसनों का अभ्यास करें। इनसे आप अपने उस घूमने के जो आप जो आपने रोक दिया है अभी इस ठंड में, उसको आप कंपनसेट कर सकते हैं, यानी आप अपनी सक्रियता को बरकरार रख सकते हैं। तो मैं ये कहूँगा कि असक्रिय ना रहें आप, आप सक्रियता पूरी बनाए रखें, बस ध्यान इस बात का रखें कि आपके शरीर को कोई बाहरी टेम्परेचर या बाहरी ओस कोहरे इन सभी चीज़ों से नुकसान ना हो।
इसी तरह से जो लोग सुबह सुबह ऑफिस जाते हैं या स्कूल जाते हैं और वो ड्राइविंग कर रहे होते हैं, ख़ास तौर से टू व्हीलर, मैं बाइक की बात कर रहा हूँ, या अन्य जो दो पहिया वाहन होते हैं, उनके लिए क्या सलाह है आपकी?
जी जी जी। जी डेफिनेटली जो दो पहिया वाहन पे सफ़र करते हैं वो सीधे डायरेक्ट एक्सपोजर होते हैं। कोल्ड वेव्स चलती है इस समय में, ठंडी हवाएँ चलती है, तो ठंडी हवाएँ जो है वो हमारे शरीर में वात को बढ़ाती है और वात से संबंधित तकलीफ होने की संभावना हो जाती है, जिनमें जोड़ों का दर्द है, आर्थराइटिस है, जिनको इस प्रकार की तकलीफें हैं, उनकी तकलीफ और बढ़ जाती है। तो बेहतर यह है कि अगर आप बाइक पे भी जा रहे हैं या स्कूटी पे भी जा रहे हैं तो आप पूरा वो हिस्सा अपना कवर रखें। यदि आपको जॉइंट्स की तकलीफ है तो आप जॉइंट्स के को कवर रखें, आप अच्छी तरह से वो मोजे को ऊपर तक पहनें। कई लोगों को वेरिकोज वेन्स की प्रॉब्लम होती है, ठंड में और ज़्यादा तकलीफ बढ़ जाती है, तो उनको भी पूरा अपना जो है उनके जो स्ट्रिपर्स हैं उसको पहन के चलना चाहिए। अपने पूरे शरीर के हिस्से जो कोल्ड के एक्सपोजर से प्रभावित हो सकते हैं उन सबको कवर करना चाहिए। आप चाहें तो आप टोपी पहन सकते हैं, अगर आप इस प्रकार से बाइक में यात्रा कर रहे हैं, बाइक से ट्रैवल कर रहे हैं, तो आप ये सभी चीज़ों का ध्यान रख सकते हैं और इनसे आप आराम से अपने आप को बचा सकते हैं।
अभी हमने डेंगू का व्यापक प्रकोप देखा और बड़ी संख्या में लोग इस रोग से ग्रसित हुए। डेंगू के बाद ऐसे लोग कई तरह की शिकायतें उनकी हैं कि शरीर में उतनी ताकत नहीं रह गई है, हाथ पैरों में दर्द है, तो ऐसे लोगों को क्या सलाह देंगे?
जी जी, किसी भी प्रकार के वायरल इन्फेक्शन के ठीक हो जाने के बाद ये सामान्य रूप से देखा जाता है कि शरीर में कमजोरी आती है, शरीर में थोड़े समय तक शरीर का जो है बल वो क्षीण हो जाता है। ऐसे लोगों को सलाह ये है कि धीरे धीरे आप अपनी सामान्य अपनी जो है रूटीन में आएँ, भोजन और अपने फ्लूइड्स का जो मात्रा है वो प्रॉपर लें और इम्यूनिटी को बढ़ाने वाली वो सभी चीज़ें जो नेचुरल फूड है, हमारी जो नेचुरल फ्रूट्स हैं, फल हैं, सब्जियाँ हैं, इनको लें और आप धीरे धीरे देखिए, यकीन मानिए कि आप थोड़े दिनों बाद आपकी जो अभी आपको लग रहा है कि आप कमज़ोर हो गए हैं, ये आपको धीरे धीरे आप ये रिकवर हो जाएगा, क्योंकि इस ऋतु का सबसे बड़ा फायदा ये है कि इसमें स्वाभाविक रूप से आपका बल बढ़ जाता है। तो ये ईश्वर ने ही हमें प्रदान किया है कि इसको हम विसर्ग काल कहते हैं और इसमें हमारा जो बल है, नेचुरल जो हमारी इम्यूनिटी है, वो बढ़ जाती है।
अब पर्यटन की बात कर लें डॉक्टर जोशी, और इस ऋतु में लोग बाहर घूमने भी निकलते हैं और ख़ास तौर से हम उत्तराखंड की बात करें तो बड़ी संख्या में पर्यटक यहाँ आते हैं और यहाँ से लोग देश के विभिन्न कोनों में घूमने के लिए जाते हैं। उनके लिए कोई खास सलाह?
जी, निश्चित रूप से यदि आप उत्तराखंड आ रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप ये ज़रूर ध्यान रखें कि यहाँ पर अब सर्दियाँ बढ़ेंगी। लेकिन अच्छी बात यह है कि यहाँ की सर्दियाँ आपको नुकसान नहीं करती, यहाँ शीतलहर नहीं चलती। आप अपने पूरे कपड़ों के साथ आइए, आप अपनी पूरी व्यवस्था लेकर आइए यहाँ, और आप उत्तराखंड की धरती पर आप यहाँ पहाड़ों के इस सर्दियों के मौसम में जब में बहुत अच्छी धूप खिली होती है दोपहर में, उसको आप अच्छी तरह से उसका लुत्फ उठा सकते हैं।
डॉक्टर साहब, धूप कितनी कारगर होगी इस मौसम में यदि धूप कम सेवन करते हैं तो?
जी, धूप बहुत ही कारगर है। आप सब जानते हैं कि भगवान ने, ईश्वर ने विटामिन डी जो है हमारे शरीर में, उसकी सिंथेसिस का जो मेन माध्यम है वो सनलाइट है, सूर्य का प्रकाश है। इसीलिए हमें धूप के निश्चित रूप से एक्सपोजर पे समय अपने एक निश्चित समय तक लेना चाहिए। इससे हमारी जो मेलानिन पिगमेंट्स हैं वो एक्टिव रहती हैं, हमारे शरीर का टेम्परेचर भी मेंटेन रहता है, विटामिन डी का सिंथेसिस प्रॉपर होता है, संश्लेषण प्रॉपर होता
तो डॉक्टर नवीन जोशी, आज आप इस कार्यक्रम में आए और बहुत ही महत्वपूर्ण बातें आपने सर्दियों में स्वास्थ्य की रक्षा के संबंध में हमारे श्रोताओं को जानकारी दी। आपका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।
है। धन्यवाद।
नमस्कार।